Hello friends, welcome to my channel PCS with Chauhan. Guys मेरा नाम है Kirat Chauhan और यहाँ हम कर रहे हैं Ghatna Chakra की सामान्य भूगोल की बुक और इसमें हम करने जा रहे हैं विश्व का भूगोल। अभी जो है हमारा चैप्टर नंबर थर्टी सिक्स का, अभी हम करेंगे Part 2। पार्ट 1 हमारा हो चुका है, Part 2 करेंगे यहाँ पे सूर्यताप एवं तापमान। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा एंड शेयर करिएगा अपने दोस्तों में। एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोग एक बार इंडेक्स देख सकते हैं कि हम लोगों ने कौन-कौन से टॉपिक कर लिए हैं। अभी जो फिलहाल हमारा चल रहा है वो है आपका चैप्टर नंबर 36। अभी हम Part 2 करने जा रहे हैं, थोड़ा सा बड़ा था इसलिए दो पार्ट में हो रहा है। चलिए उसके बाद के भी आप टॉपिक्स देख सकते हैं कि हमें आगे कौन-कौन से टॉपिक्स करने हैं। तो गाइज़ अभी जो फ़िलहाल हम करने जा रहे थे वो है आपका देखिए ऊष्मा बजट की बात करने जा रहे थे, तो ये इतना तो हम कर चुके हैं। अभी फ़िलहाल हम जो करने जा रहे हैं वो ये है, इसमें लिखा है जी टी, जी टी त्रिवार्था के अनुसार ऊष्मा बजट की बात करेंगे। देखिए क्या होता है कि ये अगर पृथ्वी है तो और ये सूर्य है, तो गाइस मान लेते हैं यहाँ से कुछ ऊर्जा गई है पृथ्वी तक और कुछ जो है टकरा के वापस चली जाएगी, ठीक है। तो जो अंदर जा रही है पृथ्वी में उसको देखिए ये क्या होगी, प्रवेशी, और जो अंदर जाती है वो लघु तरंग होती है, ठीक है, और जो बाहर जाती है वो दीर्घ तरंग होती है, ठीक है। सौरिक विकिरण है, सूर्य से आ रही है इसलिए। चलिए तो प्रवेश कर रही है पृथ्वी में, प्रवेशी पृथ्वी या पृथ्वी के वायुमंडल में, तो प्रवेशी लघु तरंग सौरिक विकिरण, ठीक है, तथा पृथ्वी और वायुमंडल का ऊष्मा बजट देखते हैं। चलिए तो अब यहाँ पे लिखा है पृथ्वी अपनी ऊर्जा का अधिकांश भाग जो है सूर्य से लघु तरंग सौरिक विकिरण के माध्यम से प्राप्त करती है। मतलब इसने कहा कि पृथ्वी के पास जो भी ऊर्जा आती है सूर्य से आ रही है और किस रूप में, लघु तरंग के रूप में आ रही है, लघु तरंग सौरिक विकिरण के रूप में, ठीक है। तो इस ऊष्मा ऊर्जा को 100% मान लिया जाता है। हमने मान लिया कि जो पृथ्वी पे आ रही है या पृथ्वी के वायुमंडल में जो प्रवेश कर रही है वो कितनी है, आपकी 100% है, ये हमने मान लिया। इस जगह ये जो 100% है ये सौरिक ऊर्जा को प्रदर्शित करता है, ठीक है। कौन सी सौरिक ऊर्जा, जो पृथ्वी के वायुमंडल की बाहरी सीमा पर पहुंची। मतलब इसने कहा कि ये है आपका सन, सूर्य है, ये है पृथ्वी, पृथ्वी का वायुमंडल इतना ऊंचा है, हमने मान लिया। तो यहाँ से जो भी यहाँ पे ऊर्जा पहुंची है वो हमने मान ली यहाँ तक कितनी पहुंची है, 100% पहुंची है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। तो इसने कहा इस तरह पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश होने वाली समस्त सौरिक ऊर्जा का 35% भाग जो है आपका धरातलीय सतह से 35% भाग जो है अंतरिक्ष में वापस लौटा दिया जाता है। चलिए अब इसने ये बोला कि ये है पृथ्वी और ये है पृथ्वी का वायुमंडल, ठीक है। अब यहाँ पे क्या क्या है देखिए, सूर्य से ऊर्जा आई, यहाँ तक आई, कितनी आ रही है? सौ प्रतिशत आ रही है। अब इसने कहा सौ की सौ तो अंदर ही नहीं जा रही, कुछ तो जाके वापस, इसने कहा कुछ जो है टकरा के वापस चली गई अंतरिक्ष में, तो वो कितनी गई है? थर्टी फाइव परसेंट गई है। कितनी गई है? थर्टी फाइव परसेंट गई है। अब थर्टी फाइव परसेंट में कैसे? कुछ तो यहाँ पे बादल है उससे टकरा के चली गई, कुछ यहाँ पे धूल कण है उससे, कुछ पृथ्वी की सतह से टकरा के वापस चली गई। चलिए देखते हैं अब। तो इसने कहा जो थर्टी फाइव परसेंट वापस गई है उसमें छः प्रतिशत किससे गई, टकरा के वापस गई है? धूल कण से, सत्ताईस प्रतिशत बादलों से, और जो धरातली सतह से कितनी? दो प्रतिशत चली गई। तो दो, छः और सत्ताईस को जब आप मिला देंगे यानी ऐड कर देंगे तो थर्टी फाइव परसेंट तो इसी तरह से वापस चली गई, पृथ्वी तक पहुंची ही नहीं, ठीक है। चलिए अब इसने कहा कि जो वायुमंडल द्वारा जो है चौदह प्रतिशत भाग को जो है अवशोषित कर लिया गया। इसका मतलब ये हुआ कि यह है पृथ्वी और ये पृथ्वी का वायुमंडल, यहाँ से आई सौ परसेंट ऊर्जा, ठीक है। तो अभी थर्टी फोर परसेंट तो हमने जाते हुए देख ली, वापस हो गई, अंदर घुसी ही नहीं, ठीक है। अब क्या हुआ कि वायुमंडल में जो गैसेस होती हैं ना, क्या होती हैं गैस, तो उन गैसों ने क्या करा, चौदह प्रतिशत को अवशोषित कर लिया, राइट। तो चौदह प्रतिशत, जैसे कि ओजोन गैस है उसने, ऑक्सीजन है उसने चौदह प्रतिशत को अवशोषित कर लिया। तो कहीं थर्टी फोर तो वापस चली गई, चौदह वायुमंडल ने अवशोषित कर लिया, तो टोटल कितनी हो गई हमारे पास, thirty forty eight, forty eight percent हो, फोर्टी एट परसेंट हो गई, नहीं यहाँ पे थर्टी फाइव परसेंट गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे फोर्टी नाइन परसेंट का तो हिसाब किताब हमने देख लिया, ठीक है। यानी कि ये आई सौ प्रतिशत आई, थर्टी फाइव यहीं से वापस हो ली और चौदह प्रतिशत को वायुमंडल ने अवशोषित कर लिया, यानी कि हमने कहानी देख ली फोर्टी नाइन परसेंट की। अब बचे कितने सौ में से, फिफ्टी वन परसेंट बच गए। तो अब फिफ्टी वन परसेंट की, की हम बात करेंगे कि इसका हुआ क्या। चलिए अब लिखा है पृथ्वी की सतह पर इक्यावन प्रतिशत ऊर्जा के अंतर्गत, यानी इसने कहा कि फिफ्टी वन को भी दो भागों में बांट दो, एक कर दो थर्टी फोर परसेंट, एक कर दो सत्रह प्रतिशत, एक कर दिया थर्टी फोर परसेंट, एक कर दिया सत्रह प्रतिशत। तो थर्टी फोर परसेंट पृथ्वी ये ये जो है पृथ्वी तक पहुंच रही है, ठीक है। थर्टी फोर और सत्रह दोनों ही पृथ्वी तक पहुंच रही है। अब देखिए कैसे पहुंच रही है, तो इसने कहा पृथ्वी की सतह पर प्राप्त इक्यावन प्रतिशत ऊर्जा के अंतर्गत जो थर्टी फोर परसेंट है वो प्रत्यक्ष सौरिक ऊर्जा है, सौरिक विकिरण के रूप में पहुंच रही है, मतलब डायरेक्ट जो है पृथ्वी में समा जा रही है, मतलब डायरेक्ट जो है पृथ्वी तक आ जा रही है, ठीक है। और सत्रह प्रतिशत विसरित दीवा प्रकाश के रूप में आ जा रही है, मतलब ये जो थर्टी फोर और सत्रह है दोनों पृथ्वी तक पहुंच गई, ठीक है। चलिए अब लिखा है वायुमंडल की ऊष्मा बजट के अंतर्गत अड़तालीस प्रतिशत सौरिक ऊर्जा होती है, ठीक है। अब ये अड़तालीस परसेंट कैसे हो गया इस, चलिए देखें। तो अड़तालीस परसेंट की हम यहाँ पे बात करते हैं। तो गाइस अड़तालीस परसेंट की कुछ ऐसे बात करेंगे कि ये पृथ्वी, ये वायुमंडल, ये सूरज से जो आ रही थी, उसके बाद जो वायुमंडल ने अवशोषित करी थी वो चौदह प्रतिशत थी। जैसे कि देखिए सौ परसेंट आ रही थी, थर्टी फाइव परसेंट चली गई थी और चौदह परसेंट तो इसने वायुमंडल ने अवशोषित कर ली। अब नीचे पृथ्वी तक पहुंची है फिफ्टी वन परसेंट, राइट।
तो इसे कहा पृथ्वी से भी ऐसे करके जब वापस जाती है तो थर्टी फोर परसेंट जो है आपकी इधर से वायुमंडल में है अभी, ये मान लीजिए, ठीक है। चौदह प्रतिशत जो ऊपर से आई, सूर्य से आ रही थी, और थर्टी फोर परसेंट जो पृथ्वी से होती हुई अभी वायुमंडल में है, मान लेते हैं ये दो चीज़ें, अभी हम आगे देख लेंगे। तो जब आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो जाता है आपका फोर्टी एट परसेंट, ठीक है। अब देखिए जो ऊपर से आ रही है वो लघु तरंग है, ठीक है, ऊपर से आने वाली लघु तरंग है और नीचे से जाने वाली दीर्घ तरंग है, ठीक है। नीचे से जाने वाली जो पृथ्वी से जा रही है वो दीर्घ तरंग है। तो जो चौदह प्रतिशत ऊपर से आई है और वायुमंडल में रुक गई है वो है लघु तरंग, तो वो प्रवेश कर रही है, प्रवेशी लघु तरंग सौरिक विकिरण, क्योंकि वो एंट्री मार रही है, ठीक है। अब जो टकरा के वापस जा रही है तो वो बहिर्गामी यानी कि बाहर की तरफ जा रही है, कौन सी होती है, दीर्घ तरंग होती है, पार्थिव विकिरण होती है, पृथ्वी से टकरा के वापस जाती है, राइट। तो 34 परसेंट पृथ्वी से टकरा के वायुमंडल में पहुंची और 14 प्रतिशत जो सूर्य से आ रही थी और वायुमंडल ने इसे अवशोषित कर लिया था। आई होप आपको इतनी सी बात समझ में आई हो, नहीं समझ में आई तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। तो जो भी कहानी हमने पढ़ी थी वो इस डायग्राम में देखेंगे हम लोग। तो देखिए सूर्य से कितनी आ रही है गाइस, लघु तरंग है ये, ठीक है, लघु तरंग द्वारा सौरिक विकिरण, ठीक है, लघु तरंग आ रही है, सूर्य से आ रही है, सौ परसेंट हमने मान लिया, ठीक है। अब हमने कहा सौ की सौ परसेंट तो अंदर नहीं जाती है, थर्टी फाइव परसेंट तो पहले ही क्या होती है, परावर्तित हो जाती है और कहाँ अंतरिक्ष में वापस चली जाती है। यानी कि छः प्रतिशत यहाँ पे लिखा है धूल कणों से टकरा के वापस चली गई, सत्ताईस प्रतिशत बादल से टकरा के वापस चली गई, दो प्रतिशत जो है पृथ्वी से टकरा कर वापस चली गई। देखिए ये धूल यहाँ पे सपोज धूल कण है उससे छः प्रतिशत चली गई, बादल से टकरा के आपकी सत्ताईस प्रतिशत और पृथ्वी से टकरा के यहाँ पे दो प्रतिशत चली गई। तो दोस्तों जब आप ये सत्ताईस, दो और छः को मिला देते तो वो हो जाता है आपका थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। तो सौ में से थर्टी फाइव हमने ये देख लिया और हमने कहा था चौदह प्रतिशत वायुमंडल ने अवशोषित कर लिया था। ये रहा आपका देखिए चौदह प्रतिशत वायुमंडल द्वारा अवशोषित। अब कितनी बची, अब बचती थी, हमने देखा था फिफ्टी वन परसेंट बची थी। तो फिफ्टी वन परसेंट को हमने दो तरीके से बांट दिया, एक ये और एक ये। तो इसने कहा थर्टी फोर परसेंट जो है आपका वो पृथ्वी द्वारा अवशोषित हो गया और सत्रह प्रतिशत यहाँ पृथ्वी द्वारा अवशोषित हो गया। तो हमने देख लिया पूरा जितना अभी हमने पढ़ा था।
चलिए दोस्तों फिर नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा है बहिर्गामी दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण का ऊष्मा बजट। देखिए अब ये जो है पृथ्वी से बाहर की तरफ जा रही है, जो अंदर आती है वो लघु होती है, ये वाली है दीर्घ तरंग। पृथ्वी से जा रही है पार्थिव विकिरण, जो सूर्य से आती है उसको हम क्या बोलते हैं, सौरिक विकिरण। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए पृथ्वी भी अपनी सतह से दीर्घ तरंग के माध्यम से वायुमंडल में ऊर्जा का विकिरण करती है, यानी कि वायुमंडल में सूर्य से भी ऊर्जा आती है और पृथ्वी से भी वापस होके वायुमंडल, ये वायुमंडल है तो वायुमंडल में जाती है, ऊपर से भी आ रही है, पृथ्वी से भी क्या है वायुमंडल में जाती है।
पृथ्वी से होने वाले पार्थिव विकिरण, जो पृथ्वी से विकिरण होता है उसको हम बोलते हैं पार्थिव विकिरण।
को प्रभावी यानी कि इफेक्टिव रेडिएशन यानी विकिरण भी कहते हैं, ठीक है, इफेक्टिव रेडिएशन कहते हैं। पृथ्वी द्वारा सूर्य से प्राप्त 51 प्रतिशत ऊर्जा में से 23 प्रतिशत ऊर्जा, अब देखिए पृथ्वी पे ये हो गया हमारा अर्थ, ये वायुमंडल हो गया, ये सूर्य हो गया, 100 प्रतिशत आ रही है, 35 प्रतिशत तो यहीं से वापस हो जा रही है, जिसमें से 14 प्रतिशत वायुमंडल अवशोषित कर ले रहा है, और जो 51 परसेंट है अब वो जा रही है पृथ्वी में, राइट। तो वही 51 प्रतिशत। तो इसने कहा इस 51 प्रतिशत में से जो है 23 प्रतिशत ऊर्जा को धरातलीय सतह से दीर्घ तरंग विकिरण के रूप में वायुमंडल में लौटा दिया जाता है। यानी कि इसने कहा जो पृथ्वी पे 51 परसेंट आई उसमें से 23 परसेंट चली गई, ठीक है, जिसमें से इस 23 में से क्या होता है, 23 में से जो है 6 प्रतिशत ऊर्जा का अवशोषण हो जाता है वायुमंडल द्वारा, ठीक है, और बाकी की जो होती है 17 प्रतिशत वो शून्य में यानी कि अंतरिक्ष में चली जाती है। तो 51 में से 23 का हिसाब किताब कर लेते हैं तो हमारे पास बचा कितना, इतना ही बचा गया ट्वेंटी ट्वेंटी एट परसेंट, ठीक है। तो 51 में से जब 23 जाता है तो 28 ही बचता है I think ना, ठीक है। तो देखिए तेईस में से छः प्रतिशत को तो वायुमंडल ने अवशोषित कर दिया और जो सत्रह है वो आपकी शून्य यानी कि चली गई अंतरिक्ष में। तो तेईस प्रतिशत विकिरण में छः प्रतिशत जो है वायुमंडल द्वारा अवशोषित हो गई और सत्रह प्रतिशत सीधे शून्य में चली गई यानी कि अंतरिक्ष में चली गई फिफ्टी वन में से, ठीक है। आगे देखते हैं अब, तो फिफ्टी वन में से तेईस का हिसाब किताब हो गया, बचे थे कितने हमारे पास ट्वेंटी एट ना। अब इसने कहा ट्वेंटी एट में से पार्थिव ऊर्जा का जो है नौ प्रतिशत भाग संवहन और प्रक्षोभ प्रक्षोभ में खर्च हो जाता है, यानी कि 51 में से 23 परसेंट की बात करी इसने, 51 में 23 आ जाओ, 23 में 6 और सत्रह, और इसी 51 में से 9 आ जाओ, और इसी 51 में से 19 आ जाओ, ऐसा समझ लो। तो ये 6 परसेंट तो वायुमंडल द्वारा अवशोषित हो जाता है, सत्रह आपका अंतरिक्ष में चला जाता है, और ये जो नौ प्रतिशत है वो आपका संवहन और प्रक्षोभ में खर्च हो जाता है, और जो ये उन्नीस प्रतिशत है ये वाष्पीकरण में खर्च हो जाता है। तो अगर आप इन सबको जब ऐड करोगे तो ये कितना आ जाएगा, नौ नौ अट्ठारह और तीन एक, मतलब ट्वेंटी वन, तो दो दो चार और एक पाँच, फिफ्टी वन हो गया। तो ये रहा आपका पूरा फिफ्टी वन का हिसाब किताब। आई थिंक आप लोग समझे होंगे, ठीक है। तो छः प्रतिशत जो है वायुमंडल अवशोषित कर लेता है, सत्रह आपका अंतरिक्ष में चले जाता है, नौ जो है आपका संवहन प्रक्षोभन प्रक्षोभ में खर्च हो जाता है और उन्नीस प्रतिशत वाष्पीकरण में खर्च हो जाता है, ठीक है, समझ गए इतनी बात। चलिए अब बात करते हैं आगे। तो लिखा है ये ऊर्जा संघनन के बाद जो है संघनन की गुप्त ऊर्जा में, संघनन की गुप्त ऊष्मा के रूप में जो है वायुमंडल को प्राप्त हो जाती है। मतलब अभी फिलहाल जो है संघनन की गुप्त ऊष्मा की आ, के रूप में जो है वायुमंडल में चली गई, ठीक है, ये वाली उन्नीस प्रतिशत, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस तरह अब देखिए, सबसे पहले वायुमंडल ने जो सूर्य से ऊर्जा ऊष्मा आ रही थी उस, उसका फोर्टी परसेंट जो है वायुमंडल पहले ही अवशोषित कर चुका था। उसके बाद अभी एक छः परसेंट किया, ठीक है। उसके बाद गई अभी ये ये जो है नाइनटीन परसेंट ये भी इसने करा, तो और ये वाला नौ परसेंट, ये सारे के सारे आपको वायुमंडल में मिलेंगे। जब आप इन सबको ऐड कर दोगे, देखो छः परसेंट प्लस ये वाला नाइन परसेंट, ये सत्रह परसेंट तो चला गया हमारा अंतरिक्ष में, और ये वाला नाइनटीन परसेंट, जब आप इसको ऐड करेंगे तो क्या हो गया, नौ नौ अट्ठारह और छः हो गया चौबीस, तो दो और दो और एक तीन, यानी थर्टी फोर, ठीक है, ये थर्टी फोर हो गया। तो यही लिखा है, देखिए चौदह प्रतिशत जो हमें सबसे पहले मिल गया था हमने, इस इस तरह वायुमंडल को सूर्य से चौदह प्रतिशत और पृथ्वी से थर्टी फोर, अभी जो हमने देखा थर्टी फोर और चौदह परसेंट, ये टोटल कितना हो जाएगा फोर्टी एट परसेंट इस वक्त हमारे पास कहाँ है, वायुमंडल में है, जो विभिन्न रूपों में क्या होता है विकिरण के द्वारा शून्य में चली जाती है। मतलब अभी जो है चौदह प्रतिशत और थर्टी फोर भी क्या होगा, यानी कि फोर्टी एट परसेंट भी क्या है किसी ना किसी तरह से अंतरिक्ष में चली जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ गाइस, अब यहाँ पे एक बार सही से देखते हैं। तो देखिए ये हो गई आपकी पृथ्वी, ये हो गया आपका वायुमंडल, ये सूर्य से ऊर्जा ऊष्मा आ रही है सौ परसेंट, ठीक है। अब पूरा हम यहाँ पे एक ही डायग्राम में देख लेंगे। पैंतीस प्रतिशत तो चली गई, ठीक है, और चौदह प्रतिशत वायुमंडल ने अवशोषित कर ली। अब जो इक्यावन परसेंट है, इक्यावन परसेंट आपकी कहाँ है, पृथ्वी में है, ठीक है। इतनी कहानी हो गई ख़त्म, ये आने वाली थी, अब वापस जाएगी। अब चलिए अब वापस भेजते हैं। तो ये हो गया आपकी पृथ्वी, ये ये हो गया आपका वायुमंडल, राइट। तो कहानी कुछ ग्रीन में चले तो 51 में से 23 प्रतिशत गई थी, जिसमें से 6 प्रतिशत तो शून्य में यानी कि अंतरिक्ष में चली गई थी, और जो 17 प्रतिशत है वो अभी हमारे पास कहाँ थी, वायुमंडल में। चलो ऐसे नहीं बनाते इसे, तो 17 प्रतिशत वायुमंडल में, फिर उसके बाद 9 प्रतिशत भी आपकी वायुमंडल में गई, और उसके बाद 19 प्रतिशत भी वायुमंडल में गई, ठीक है। ये सारी वायुमंडल में है। एक वाष्पन के रूप वाष्पीकरण में खर्च हो गई, एक आपकी संवहन प्रक्षोभण में खर्च हो गई, ठीक है, यही सब हमने पढ़ा था। तो देखिए अब वायुमंडल में इस वक्त कितनी है टोटल, चौदह ये वाली, उसके बाद सत्रह नौ उन्नीस, ठीक है, सत्रह नौ नहीं सॉरी गाइस यहाँ पे थोड़ा सा मुझसे मिस्टेक हो गई, ये जो सत्रह है ये हमारी वायुमंडल में छः नीचे ही है, ठीक है। सत्रह वायुमंडल में गई, सॉरी अंतरिक्ष में गई है, सत्रह वाली जो है अंतरिक्ष में गई है और छः वाली यहीं पे है, ये रही, ठीक है। तो अभी जो हमारे पास टोटल कितने हैं वायुमंडल में, उन्नीस, नौ, छः और चौदह। इन इन सबको आप टोटल करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी एट परसेंट, ठीक है। और ये फोर्टी एट परसेंट जो अभी आपके पास वायुमंडल में है, ठीक है, यहाँ पे जो वायुमंडल में फोर्टी एट परसेंट है वो भी किसी ना किसी रूप में क्या होती है, अंतरिक्ष में चली जाती है, ठीक है। इसने यही बात करी, जो फोर्टी एट परसेंट है हमारी वो भी किसी ना किसी रूप में जो है विकिरण के द्वारा शून्य में यानी कि अंतरिक्ष में चली जाती है। इस, इस चित्र में भी वही दे रखा है कि जो फिफ्टी वन परसेंट है हमारे पास पृथ्वी में, उसका तेईस प्रतिशत, जिसमें से छः तो वायुमंडल में है, सत्रह आपके अंतरिक्ष में चलेगी। और ये प्रक्षोभ और संवहन द्वारा नौ परसेंट वायुमंडल में है, संघनन द्वारा उन्नीस परसेंट वायुमंडल में, और पहले का चौदह परसेंट। सारा ऐड कर दोगे तो गाइस कितना हो जाएगा ये, तो ये सारे आप ऐड करेंगे अगर, और प्लस ये वाला जो पहले का था, ठीक है, नहीं ये वाला नहीं, प्लस ये वाला प्लस चौदह जब आप ऐड कर दो फोर्टी एट परसेंट हो जाएगी सारी की सारी आपकी कहाँ हो गई, वायुमंडल में है। और ये किसी ना किसी रूप में जो है विकिरण द्वारा क्या है आपके अंतरिक्ष में चली ही जाएगी। वायुमंडल को गर्म रखने में दीर्घ तरंग विकिरण की प्रमुख भूमिका, प्रमुख रूप से जिम्मेदारी। मतलब इसने कहा जो पृथ्वी का जो वायुमंडल है गर्म किस वजह से होता है, जो वापस लौट के जाती है ना तरंगे, दीर्घ तरंग विकिरण इसके द्वारा होता है गर्म वायुमंडल, ठीक है। सूर्य के द्वारा प्रवेशी विकिरण तथा पार्थिव विकिरण के अंतर के परिणाम स्वरूप वायुमंडल गर्म होता है, ठीक है। सूर्य से जो विकिरण आ रहा है और जो पृथ्वी से वापस जा रहा है, इन दोनों में अंतर जो होगा उसकी वजह से ही वायुमंडल गर्म होता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड आदि गैसों द्वारा हरित ग्रह जैसे व्यवहार के कारण क्या होता है, वैश्विक तापन की स्थिति उत्पन्न होती है। इसने कहा कि कार्बन डाइऑक्साइड और भी बहुत सारी गैसेस होती हैं जिसकी वजह से क्या होता है, ग्रीन हाउस जो होता है, ग्रीन हाउस जैसे मतलब हरित ग्रह, हरित ग्रह जैसे व्यवहार के कारण क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग यानी वैश्विक तापन होता है, मतलब पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगता है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। तो वायुमंडल अधिकांश ऊष्मा परोक्ष रूप से सूर्य से और प्रत्यक्ष रूप से पृथ्वी के धरातल से प्राप्त करता है। मतलब इसने ये बोला कि जो वायुमंडल है वो जो सूर्य से है वो इनडायरेक्टली और जो है धरातल, पृथ्वी के धरातल से जो है डायरेक्टली प्राप्त करता है ऊष्मा को। एक तो इसने ये लिखा है कि सूर्य से अप्रत्यक्ष रूप से और पृथ्वी से प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त करता है ऊष्मा, एक ये लिखा है। फिर इसने कारण में लिखा है पृथ्वी के धरातल पर सौर लघु तरंगे पार्थिव ऊर्जा की लंबी तरंगों में परिणत होती है। चलिए, तो इसने कहा जो पृथ्वी के धरातल पर सौर लघु तरंगे पार्थिव ऊर्जा की लंबी तरंगों में परिणत होती है। चलो, चलिए आइए यहाँ पे देखते हैं गाइस, दोनों ही सही थे वहाँ पे। इसने कहा वायुमंडल और पृथ्वी की सतह का ऊष्मा का प्रधान स्रोत क्या है? सूर्य है। सौरिक ऊर्जा को ही सूर्य ताप कहते हैं, सूर्य ताप कहते हैं, ठीक है। सूर्य से जो ऊर्जा विकिरित होती है वे लघु तरंग सौरिक ऊर्जा होती है, यानी कि जो सूर्य से आ रही होती है लघु तरंग होती है, सौरिक ऊर्जा होती है। और पृथ्वी से जो जाती है वो आपकी दीर्घ तरंगों के रूप में जाती है। हम बोलते हैं दीर्घ तरंग धरातलीय या पार्थिव विकिरण, जो जो पृथ्वी से, सूर्य से आने वाली लघु तरंग सौरिक विकिरण और जो पृथ्वी से आती है वो दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण होती है। वायुमंडल को गर्म रखने में दीर्घ तरंग विकिरण की ही प्रमुख रूप से जिम्मेदारी होती है, मतलब यही जिम्मेदार होता है। तो इन दोनों यानी कि जो सूर्य से ऊष्मा आ रही है और पृथ्वी से जो विकिरण हो रहा है वो, उसके अंतर के परिणाम स्वरूप वायुमंडल गर्म होता है। फिर वही लिखा है कार्बन डाइऑक्साइड आदि गैस द्वारा क्या है, हरित ग्रह जैसे व्यवहार के कारण क्या होता है, वैश्विक तापन की स्थिति उत्पन्न होती है। एक्चुअल में हमारा ये भी ठीक है और ये भी ठीक है, दोनों ही आंसर ठीक है। मतलब हमारा जो आंसर है वो ये है कि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे लिखा है, ये भी बड़ा क्वेश्चन IAS का है। सामान्यतः पृथ्वी की सतह से ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में घटोत्तरी होती है। मतलब इसने कहा कि जैसे जैसे आप पृथ्वी से ऊपर जाते हो तापमान कम होने लगता है। तो यहाँ लिखा है वायुमंडल पृथ्वी की सतह से केवल ऊपर की ओर गर्म हो सकता है। ओके, फिर लिखा है ऊपरी वायुमंडल में आर्द्रता अधिक होती है। फिर लिखा है ऊपरी वायुमंडल में हवा कम घनी होती है। तो इसमें बताना कौन सा सही है, ठीक है, सही बताना है। तो गाइस पहला सही है, यानी कि वायुमंडल पृथ्वी की सतह से केवल ऊपर की ओर गर्म होता हो सकता है। दूसरे इसने कहा कि वायुमंडल में क्या है, आर्द्रता अधिक होती है ऊपरी वायुमंडल में। तो गाइस ऊपरी वायुमंडल बहुत ऊपर जैसे जैसे आप जाएंगे तो आर्द्रता कम होती जाएगी। फिर यहाँ लिखा है ऊपरी वायुमंडल में हवा कम घनी होती है, बिल्कुल सही है। देखिए हवा, हवा का जो घनत्व होता है वो कम हो जाता है, गैसेस ऊपर जैसे जैसे ऊपर जाएंगे गैसेस की मात्रा कम होती जाएगी, तो हवा का जो घनत्व है वो भी कम होता जाएगा, हवा कम होती जाएगी, राइट। पहला तीसरा सही है। चलिए आइए समझे। इसमें लिखा विश्व में सूर्य ताप का वितरण तापमान के वितरण को नियंत्रित करने वाला मुख्य कारक है। सूर्य ताप के अवशोषण के कारण धरातल गर्म होता है, बिल्कुल जितना आप ताप अवशोषित करोगे धरातल उतना ही गर्म होगा। इससे धरातल के संपर्क में आने वाली वायु गर्म हो जाती है। मतलब इसने कहा ये धरातल है तो जो यहाँ पे वायु चल रही होगी ना, धरातल तो गर्म हो जाएगा, तो इसकी वजह से जो यहाँ की वायु है वो भी गर्म हो जाएगी। इसलिए ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान कम होता जाता है। जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे ना, जितना आप ज़मीन के पास रहेंगे वहाँ ज़्यादा गर्म लगेगा, जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे वैसे वैसे आपको गर्म कम लगने लगेगा। अगर आप यहीं पे देख लें, ग्राउंड फ्लोर पर अगर आप रहते हैं तो आपको गर्मी ज़्यादा लगती है। जैसे जैसे आप ऊपर वाले दस बीसवीं फ्लो मंजिल पे जाते हैं वहाँ हवा तेज हो जाती है और आपको गर्मी कम लगती है। ऊपरी वायुमंडल में वायु जो है विरल हो जाती है और आर्द्रता का अभाव हो जाता है। जैसे जैसे आप ऊपर जाते हैं वायु विरल हो जाती है, गैसेस कम हो जाती हैं ऊपर जाते थे, एंड आर्द्रता भी धीरे धीरे कम होती जाती है जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सी एक अन्य तीनों की तुलना में अधिक सौरताप को परावर्तित करती है? तो मतलब इसने कहा कि हमारे पास जैसे है बालू मरुस्थल की, नवपात हिम से आच्छादित भूमि, यानी कि ऐसी भूमि जहाँ पे बर्फ जमी हुई हो, धान के फलयुक्त भूमि हो गई या प्रेरी भूमि। तो इसने कहा सबसे ज़्यादा जो सूर्य है टकरा के वापस किस पर से जाता है? तो देखिए सबसे ज़्यादा सूर्य की किरणें जो है टकरा के जो वापस जाती है ना, इसे एल्बिडो कहते हैं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा एल्बिडो किसका होता है? उस एरिया का होता है जहाँ पे जो भूमि है पूरी हिम से आच्छादित हो, ठीक है। तो सी है आंसर हमारा। तो देखिए पृथ्वी का औसत एल्बिडो 30 से 35 प्रतिशत होता है। इसका मतलब ये हुआ कि 100 प्रतिशत अगर आ रही है सूर्य किरण तो उसमें से 30 से 35 तो है टकरा के वापस चली जाएगी। तो इसने कहा जबकि सर्वाधिक एल्बिडो किसका होता है? नवपात हिम से आच्छादित भूमि, कितना होता है? 75 से 95 परसेंट होता है। और मरुस्थल जहाँ बालू हो वहाँ का एल्बिडो कितना है? 20 से 30 प्रतिशत। और यहाँ पे लिखा है धान की जो धान की फसलयुक्त भूमि हो जहाँ पे धान लगा रखा हो वहाँ का एल्बिडो कितना लिखा है? 3 से 15 परसेंट, मतलब कमी है। और प्रेयरी भूमि का कितना हो गया? 10 से 20 परसेंट। चलिए आगे देखते हैं, ये क्वेश्चन आया IAS में, निम्नलिखित में से कौन सा एल्बिडो से संबंधित है? ठीक है, इसमें लिखा है संचार शक्ति, उत्सर्जक उत्सर्जक शक्ति, अवशोषित वापस वापसी की शक्ति। देखिए वापसी की शक्ति किस किसकी वापसी होती है यहाँ पे? सूर्य किरण की वापसी होती है, ठीक है। तो किसी सतह की परावर्तन क्षमता, परावर्तन क्षमता का मतलब होता है कि वो कितना सूर्य की किरणों को परावर्तित यानी कि अपने से टकराकर वापस भेज सकती है। तो परावर्तन क्षमता को हम एल्बिडो के रूप में जाना जाता है। जमी हुई बर्फ का एल्बिडो सबसे ज़्यादा होता है, जिसका तात्पर्य है कि सौर विकिरण को अंतरिक्ष में परावर्तित करती है। मतलब जो सौर विकिरण आती है यानी कि जो रेडिएशन आती है उसको ये क्या करती है, अंतरिक्ष में टकराकर वापस भेज देती है, अपने में टकराकर वापस भेज। जबकि हरित क्षेत्रों जैसे कि वनों में या मैदानों का एल्बिडो क्या होता है? लो होता है, लोअर होता है। चलिए इसमें लिखा है अटलांटिक महासागर की तुलना में प्रशांत महासागर में तापमान का वार्षिक परिसर अधिक होता है, अधिक है, ठीक है। मतलब इसने कहा अटलांटिक की तुलना में प्रशांत में अधिक है, वार्षिक वार्षिक परिसर अधिक है, ठीक है। दूसरे दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में उत्तरी गोलार्ध में तापमान का वार्षिक परिसर अधिक है, ठीक है। एक तो इसने कहा प्रशांत महासागर में अधिक है, दूसरा इसने कहा उत्तरी गोलार्ध में तापमान का वार्षिक परिसर अधिक है, ठीक है।
तो गाइस बस इतना ही है, दोनों में से कौन सा सही है? तो केवल बी, यानी कि इसने कहा, एक तो इसने कहा पैसिफिक ओशन में अधिक है वार्षिक परिसर, तापमान का वार्षिक परिसर, ठीक है। दूसरा इसने कहा था कि उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में, तो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में थे, इसने कहा था कि आ, इस, तो इसने दूसरे में कहा था कि उत्तरी गोलार्ध में अधिक है। तो गाइस सिर्फ हमारा पॉइंट बी सही है, यानी कि उत्तरी गोलार्ध में अधिक होता है। इसमें लिखा है सागर का आकार जितना बड़ा होता है वार्षिक तापांतर उतना ही घटता जाता है, ठीक है। अटलांटिक महासागर में प्रशांत महासागर की अपेक्षा अधिक तापांतर पाया जाता है। क्यों? क्योंकि अटलांटिक महासागर प्रशांत महासागर के कंपैरिजन में छोटा है। उत्तरी गोलार्ध में जो है स्थलीय भाग की, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में जलीय भाग की अधिकता है। देखिए वार्षिक तापांतर की ये बात कह रहा है, तो इसने सबसे पहले कहा अगर सागर की अगर हम बात करते हैं तो जितना बड़ा सागर वार्षिक तापांतर उतना ही कम, ठीक है। तो हम जानते हैं पैसिफिक ओशन बड़ा है, अटलांटिक ओशन छोटा है, तो वार्षिक तापांतर कहाँ पे ज़्यादा होगा? अटलांटिक ओशन में। तो पहला वाला जो पॉइंट था वो गलत हो गया, क्योंकि वो कह रहा था पैसिफिक ओशन में ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन हुआ कहाँ पे? अटलांटिक ओशन में। चलिए दूसरा इसने कहा कि जैसे हम उत्तरी और दक्षिणी गो, गोलार्ध देखते हैं तो हम देखते हैं कि उत्तरी गोलार्ध में जो है स्थल एज कंपेयर टू दक्षिणी गोलार्ध ज़्यादा है, ठीक है। जहाँ स्थल ज़्यादा है और समुद्र कम है, ठीक है, वहाँ पे तापांतर भी जो है आपका ज़्यादा होगा, ठीक है। जहाँ पे समुद्र ज़्यादा है गाइस वहाँ तापांतर जो है ना थोड़ा सा थोड़ा सा क्या ना के बराबर नगण्य होता है या कम होता है, तो ये उत्तरी गोलार्ध में ज़्यादा है, ठीक है, तो ये भी हमारा सही है। यही लिखा है अतः दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में उत्तरी गोलार्ध में तापमान का वार्षिक परिसर यानी कि तापांतर अधिक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है यानी कि गलत है। तो यह जल वाष्प निचले वायुमंडल के की अति परिवर्ती गैस है, ठीक है। तो वैसे पहला ऑप्शन सही है। दूसरे में लिखा है अत्यधिक तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे पाई जाती है, तो गलत है गाइस। तापमान सबसे ज़्यादा विषुवत रेखा पे नहीं होता है, जीरो डिग्री नॉर्थ अक्षांश पे पाया जाता है, ठीक है, तो ये वाला गलत है। तो ये हमारा आंसर हो गया, कौन सा सही नहीं है, बी हमारा आंसर हो गया। और गाइस ये लिखा है शीत कटिबंध उभय गोलार्धों में जो है आपका ध्रुवावृत्त और ध्रुवों के बीच उपस्थित होता है। तो गाइस ये हिंदी एक्चुअली मुझे समझ में नहीं आई सही से, तो मैं इसका नहीं बता सकती। यहाँ लिखा है जेट वायु धाराएँ जो हैं आपका अत्यधिक ऊंचाई की हवा ऊंचाई की हवाएं हैं जो धरातलीय मौसमी दशाओं को प्रभावित करती हैं, ये भी आपका सही है। चलिए UPPSC प्री 2002 का क्वेश्चन है। यहाँ लिखा है कि सामान्यतः भूमध्य रेखा से उच्च अक्षांशों की ओर औसत तापमान जो है कम होता जाता है, ठीक है। मतलब इसे कहा कि जब पृथ्वी से आप भूमध्य रेखा से ऊपर की तरफ जाएंगे तो टेम्परेचर जो है कम होने लगता है, तभी आप देखते हैं ध्रुवों पर तो एकदम ठंडी होती है, ठंड होती है, ठीक है।
परंतु अधिकतम जो है सूर्य ताप प्राप्त करने वाली तापीय विषुवत रेखा भूमध्य रेखा पर ना होकर कितने पे है, 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर स्थित होती है। इसने कहा कि जो सूर्य है, सूर्य तो हालांकि यहीं ऐसे ऐसे चलता रहता है, तो इसने कहा सबसे ज़्यादा सूर्य का ताप भूमध्य रेखा पे यानी कि 0 डिग्री पर नहीं होता है। कहाँ होता है आपका, 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पे होता है। अतः कह सकते हैं कि अधिकतम तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे नहीं पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है, 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पे सबसे उच्चतम तापक्रम रिकॉर्ड किया गया है कहाँ पे, 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर। अब इसने कहा कि जो साफ रात है मेघी रात की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है। इसका समझ लेते हैं, ये पृथ्वी है, ये वायुमंडल है, यहाँ पे सपोज की बादल है। अब हम जानते हैं कि जो ऊपर से ऊष्मा आ रही है वो पृथ्वी से टकरा के वापस जाएगी, ऊपर से जो ऊष्मा आ रही है वो पृथ्वी से टकरा कर वापस जाएगी। तो गाइस अब इसमें आप लोगों ने क्या देखा, तो इसमें हम लोगों ने देखा कि जहाँ बादल है ना वहाँ ऊष्मा जो है बादल तक तो गई, लेकिन उसके बाद ऊपर ना जा, नहीं जा पाई, तो ये ऊष्मा यहीं पे रह जाएगी, ठीक है। तो ये ऊष्मा है, देखिए रेड कलर में, यानी कि गर्मी है, ठीक है। तो यहाँ पे गर्मी रहेगी क्योंकि ये ऊष्मा बाहर जा ही नहीं पाई, अंदर ही रह गई, ठीक है। लेकिन जब हम इस वाली साइड देखते हैं जहाँ पे साफ रात है, यानी कि जहाँ बादल वादल नहीं, तो हमने देखा कि ऊष्मा वापस चली गई, तो यहाँ इतनी ऐसा गर्मी नहीं है। तो हमने ये यहाँ से क्या समझा कि जो साफ रातें होती हैं वो जो आपकी मेघ वाली रात है यानी बादलों वाली रात है उससे ठंडी होती है। और ये किस वजह से होता है, ये जो ऊपर वापस जाए इसे बोलते हैं विकिरण, यानी ये रेडिएशन, जो ऊष्मा है रेडिएट हो गई, बाहर की तरफ चली गई, विकिरित हो गई, तो विकिरण के कारण हुआ है ये, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा है, मेघी रात में वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा साफ रातों की अपेक्षा अधिक होती है। मतलब जहाँ पे मेघ होंगे यानी बादल होंगे वहाँ जलवाष्प ज़्यादा होगा, ठीक है। तो आपको ना उमस सी फील होती होगी, जब बादल होते हैं उमस सी होती है, जब तक बारिश नहीं होती है तो लगता है यार बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है। इसमें लिखा है बहिर्गामी पार्थिव विकिरण को जलवाष्प अवशोषित करता है, यानी कि जो, जो ऊष्मा वापस चली जानी चाहिए वायुमंडल से बाहर वो नहीं जा पाती। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो जलवाष्प है ना वो उसको क्या है अवशोषित कर लेता है, अपने में समा लेता है उस ऊष्मा को। फलस्वरूप क्या होता है, मेघी रात रातें जो अपेक्षाकृत अधिक गर्म महसूस होती हैं। अब इसके अतिरिक्त साफ रातों की अगर बात करें तो वायुमंडल में जलवाष्प की कमी होने के कारण क्या होता है कि रात्रि के समय पार्थिव विकिरण आसानी से शून्य में चला जाता है, यानी कि अंतरिक्ष में चला जाता है, यानी कि पृथ्वी से जो ऊष्मा जा रही होती है ना वो चली जाती है कहाँ पे, अंतरिक्ष में आसानी से। तो साफ रातें क्या है, हमें ठंडी महसूस होती है। वास्तव में क्या है, वायुमंडल ग्रीन हाउस प्रभाव की भांति व्यवहार करता है, ठीक है। जैसे आप देखते होंगे गाइस नॉर्मली भी कि जब आप देखते होंगे जैसे कोई कार है वो धूप में खड़ी है, ठीक है, ग्रीन हाउस इफेक्ट की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। ये कार है और ये धूप में खड़ी है, अब आप क्या होता है कि आप देखते हैं कि यार बहुत देर तक सपोज़ कि आधा घंटा खड़ी रह गई धूप में, ठीक है। अब आप क्या होता है कि आप आए तो आप बाहर खड़े हैं, आपको इतनी गर्मी नहीं लग रही, लेकिन जैसे ही आप कार के अंदर घुसेंगे ना तो आपको बहुत गर्म सा फील होगा। तो इसे हम क्या बोलते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट। मतलब क्या हुआ कि जो सूर्य की ऊष्मा कार के अंदर जा रही है ना, अंदर तो चली जा रही है आसानी से, लेकिन अंदर से बाहर नहीं आ पा रही। मतलब अंदर तो आराम से चली जा रही है, ठीक है, अंदर जाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो बाहर आनी चाहिए वो शीशे वीशे की वजह से या किसी भी वजह से बाहर नहीं आ पाती, तो ये अंदर ही अंदर रह जाती है। इसलिए हमें क्या है, कार का जो टेम्परेचर अंदर की तरफ है ना वो ज़्यादा गर्म लगता है एज़ कंपेयर टू बाहर का, ठीक है। आई होप आप लोग समझ गए। इसी को हम ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं, यानी कि ग्रीन हरित गैस नहीं, हरित ग्रह प्रभाव कहते हैं, यही कुछ कहते हैं। ये लिखा है देखिए, ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं, ठीक है, हिंदी में हरित ग्रह बोल दीजिए, हरित ग्रह प्रभाव कहते हैं इसे। तो गाइस चलिए यहाँ तो चैप्टर हो गया ख़त्म। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट जो चैप्टर है वो दिख रहा होगा आपको, चक्रवात है, वो पढ़ेंगे हम लोग।